किलांक आंडुय अगमेत्य हैटी एट एव अड़काट उथु भारगान्न माम क्रिया करनो। माम महित्रिपाल सिरिषेन जनाजिपवत्युमा इयम उनगे हुना। कितुमा एक अपी यहाँ पालने आप आरंब करांथ इदिरी एट गेनी आंट क्रिया करनो। इशेशेम माम एक कार्ने आप कियानन क्यामती में चंदेट आप इदिरी पात्तुने सम्मुति वादय आगेनी आंट। मेराटे जनतावक एप्रश्न दिहा बलला एप्रश्न विसदानन पालिमेंत्यु यह सियलु देनाम इकतु करकान। अन्ने वड़काटि उत्तें अपी इवत्वेन्यने अपी एवड़काटि उत्ते एदेनो। माम पालिमेंत्येन सियलु पक्षवल्ट आरादना करनो। अपी सम्मुति वादयें इदिरी एट एणन अपी जातिक कार्तावे आत्ती एणने आंडुएता बैलीला एट अन्नसरु एककः नच्थ आंज्ताम पालिमेंत्ये अलु तेंग एठिक आरन तानसरु एककः आदी एक्रमवेद बेकाटियेनो। इह क्रमवेद बेकें विकाल्पया करगेन अपी एकत एकतु इदिरी एट एणन। अपी पालिमेंतिय अनुमतिय इल्लनो, में वेड़ बेड़ साठाहन करांट, अट उमना वेला सियनने, में सियल्लम एकतु करगांट, अपी आगमिकनायकी इन समग, अपी यक्कम एकतु वेला, अपी परन जेशपाने प्यत्तकर दाला, अपी आउड़ुदु पहाग मेरा अटे मूलिका प्राष्ण पिलिबंद एकंग अधावया कैतु करगांट, अपी इल्ला ने पालिमेंतिय इं, में यहा पालने अनुमत करांट, इत पासे समंग, सम्मुति वादेतु लिंग, में एकत एकतु वेला, अनिक पक्षनायकी इंक साक अच्छा कर्ला, में सम् अधार आट विरुद्वन, जनता वङ्ण अधावया, जनता वोमन, अधार प्राष्ण स्यधाने, अपी में अवस्ता वेधी इताम самकामी मैतिवरनेक, नीति-garuka मैतिवरनेक, आपी मुन दूने, किसे माप्राष्ण प्राष्ण अन्ये, एक तावकालिक सिध्या नोऑ, एक ेका हेाम समाजय थ VERソ Having an EO M बराते तरुनन ठरुन और यंगे एप्राष्न विन सामान आव, टक्व इन आवगे एप्राष्न विना अवगे एप्राष्न विना नत् collar नत imports वाँ भूला On August 17, The people of this country, Exercising their franchise In the parliamentary election, अभन प्रेज़ अर्फ जनुरी इंवे एक और रहीं। जा तर्टमॉश्स भीपष्टेव थायज चारी बाओंग वेह कोई तर्टमॉ पूल जा तर्टमॉटा फरोड़ में पर भीजर प्रेक्षाइब नायाट जाओंगा थार वाल लिएूश्य। on our national policies, we will, I have got a mandate to put before Parliament our plan of the, our plan so that we could arrive at a consensus and build a national framework through which, within which we will do our politics. So this new approach, the Lichavi approach, as we call it, requires all parties to work together, either in the government, holding ministerial positions, or in Parliament, through the oversight committees, we will also be having district development coordination boards headed by MPs to carry the grassroot, carry out the decentralized development, and finally, the bodies which will have civil society without politicians. The Grama Rajya committees, which will cluster the villagers, as well as the advisory council, which will consist of civil society. I have already spoken to the religious leaders, we, I want everyone to come together now, think of the country, think of the people, we can achieve unity, progress in this country, if we work together, even for two to three years. For the sake of the people, and that they have indicated their preference, let's work this together, I don't think anyone can opt out, or can they go back to the decisive, to the divisive politics, we will not allow that. So we look forward, and together with the President, and all party leaders, we will be looking forward to having a new era of politics and of government in this country. Thank you.